बॉक लाया हुआ है हसन नस्रल्ला दरा हुआ है लेबनान का हिजबुल्ला संगठन नस्रल्ला को मार डालेगा इज्रै हसन नस्रल्ला इज्रैल का द्श्रा नंबर दो घ्जबुल्ला का चीफ इज्रैल के खिलाफ नस्रल्ला ने हमले का ताजा ओर जारी किया है इस ओर एकाद हसन नस्रल्ला के लड़ाकों ने इज्रैल पर 60 रोकिट दागे हैं प्रफ मियं नायब के ब southernWasli curios wizard प्राजिये बाखिया बाहिना लाइना, वुझे से का ещёिय अजया लािवाली मेद कीदान तरूह्त वुझे लुझे लाबादे बाहिता वे सब्समा स्यूंक्दकीन उ्यायम खाँफ़ लुझेख प्रफम अलब दाहियति जनूबियति लिगए। हसन नसरला जिस तरह से आक्शन में हैं उसे देख कर लगता है कि इसरेल ने नमबर टू टार्गेट सेट कर दिया है हमास का खात्मा करते करते इसरेल लिबनान में हेजबुला के लड़ाकों को चुन चुन कर मारने बाला है नसरला खुलम खुला इसरेल की ताकत को चैलेंज कर रहा है बदला लेने की धमकी दे रहा है जी बदला उस हमास के नेता के मारे जाने की जो लिबनान में चिप कर बैठा था इजरेल की सेना ने हमास के इस लीडर की तलाश की और मिलते ही बेरूत में मौद की नीम सुला दिया अब्ति लैका अजरेल का अएच Всем wires ओन उन्रावा जिर दोच मा मैं में की अपन संती है वन मैं की एक हुष्पफंदा एक एक बाती हैं हमास का। जिकून मौतुपवजा चातल व인이 काला दिया आपको आगे दिखाएंगे कि हेजबुला संगठन ने इसरेल की गूट से बचने के लिए कौन सी प्लैनिंग की है लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि जब नसर अल्ला ने कहा कि इसरेल को छोड़ेंगे नहीं तो इसरेल ने क्या प्रतिक्रिया दी है जवाब में इसरेल ने कहा है कि हमले में हमास के उप प्रमुख की मौत लिबनान पर हमला नहीं था हमास के नत्रितों के खिलाफ की गई एक सर्जिकल श्ट्राइक में सालेह अल-अरूरी की मौत हो गई 2006 के बाद ये पहली बार है जब इस्रेयल की फौज लिबनान में घुसी और अरूरी को मार डाला हसन नसरल्ला के बारे में आप जानेंगे तो आपको अंदाजा लगाने में मुश्किल नहीं होगी कि अब नसरल्ला का अगला कदम कितना खून बहाने वाला होगा यानि ला आखर मताबा अले तजावज अल्ड़ अध्समानीन शहीदन वा एक्थर मिन मिए वस्टीन जावीछन अधन नतवज्जह इला आईलातिहम जमीएं बिल्चावलाग शुहदाग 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 नफस तरीक नफस अल्कदिया साले, अल, अरूरी, हमास के टॉप कमांडरों में एक था और इस्रैली सेना के हिट लिस्ट में शामिल था 57 वर्शिय अरूरी लेबनान में निर्वासन की जिन्दगी बिता रहा था इस्रैली सेना को काफी दिनों से इसकी तलाश थी अरूरी बिछले चार वर्शों से आईडिय अपके निशाने पर था मौका मिलते ही अरूरी को इस्रैली सेना ने मार डाला कहा जा रहा है कि अरूरी इस्रैल के डून हमले में मारा गया अरूरी हमास और हिजबुल्ला के बीच एक कड़ी था अरूरी के संपर्क सूत्रों के चलते ही हिजबुल्ला उसका खुल कर समर्थन करता रहा लेकिन इस्रैल ने नस्रैल्ला के सबसे करीबियों में से एक कुमार उसे बहुत बड़ा जटका दे दिया है लिहाज़ा नस्रैल्ला बदले की आग में जल रहा है इस्रेल के भय से नसरल्ला बाहर सार्वजनिक रूप से नहीं देखता लेकिन उसके बारे में जो जानकारी है वो ये है कि हसन नसरल्ला एक शिया आले मतलब धार्मिक विद्वान है जो लेबनान में हेजबॉल्ला ग्रुप के प्रमुक है इस प्रमुक को इस समय लेबनान के सबसे एहम राजनितिक दलों में गिना जाता है जिसकी अपनी सशस्त्र विंग भी है हसन नसरल्ला लेबनान के साथ साथ दूसरे अरब देशों में भी लोग प्री है इरान और अली खामनेई के साथ बहुत निकट के और विशेश संबन है हिस्बॉल्ला को अमेरिका की ओर से आतनक्वादी संगचनों की सूची में शामिल किया गया है हिस्बॉल्ला का मकसद इस्रेल की वरबादी है इस्रेल भी हिजबुल्ला को हमास से ज़्यादा शक्तिशाली दुश्मन मानता है ये भी क्लियर है कि बिना हिजबुल्ला के सफाय के या किसी शांती समझोते के इस्रेल चैन से नहीं जी पाएगा क्योंकि हिजबुल्ला इस्रेल के खिलाफ हमले करने से बाज नहीं आएगा हिजबुल्ला के पास हत्यारों का बहुत बड़ा भंडार है जिसमें ऐसी मिसाइले शामिल हैं जो इस्रेली इलाकों में दूर तक हमला कर सकती है इसके पास हजारों प्रशिक्षित लड़ाके है इस्रेल के मुताबिक हिजबुल्ला के गरीब 45,000 लड़ाके है हिजबुल्ला के पास 120,000 से 130,000 मिसाइले हैं इन में तमाम लंबी दूरी तक मार करने वाली भी शामिल है इसके अलाबा हिजबुल्ला के पास एंटी टैंक हतियार, मानो रहे त्रोन, एंटी शिप मिसाइले और हवाई रक्षा प्रणाली मौझूद है जाहिर है इस्रेल को गाजा से भी ज्यादा मुश्किल आएगी अगर हिजबुल्ला के खिलाफ युद्ध का ऐलान किया तो, लेकिन मुश्किल है कि हिजबुल्ला को रोकने के अलाबा इस्रेल के पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है यही वज़े है कि इस्रेली प्रधान मंत्री बेनेमिन नेतनियाहू ने कह रखा है कि अगर हिजबुल्ला इस विवाद में दूसरा मूर्चा खोलता है तो उसको औकल्पनी जवाब दिया जाएगा सवाल बनता है तो क्या लिबनान के खिलाब इस्रेल जंग का ऐलान करने ही वाला है अगर ऐसा होता है तो फिर इरान आएगा वही इरान जिसने हमास को मुश्किल के वक्त छोड़ दिया इरान इस्रेल के हमले के वक्त हिजबुल्ला के साथ खड़ा होगा इन सवालों का जवाब एक लाइन में नहीं मिलेगा क्योंकि पूरा अरब वर्ल्ड ऐसे ही हिजबुल्ला, हमास और हूथी विद्रोहियों को इसरेल के खिलाफ उतारता रहा है इसरेल के खिलाफ गोले और रॉकेट बरसाने वाले ये तीनों संगठन सिर्फ हथियार बंद संगठन नहीं है, बलकि अरबों के इसरेल के खिलाफ विरोध का प्रतीक है इरान खुलेयाम हिजबुल्ला का समर्थन करता है, भूती विद्रोहियों का साथ देता है, हमास को हथियारों की सप्लाई करता है लेहाज़ा ये बात तो बहुत साफ है कि इसरेल को फाइनली इरान से ही दो-दो हाथ करना होगा, तब ही इसरेल को सुकुन मिलेगा लेकिन ये भी ध्यान देने वाली बात है कि इरान अब 70 के दशकवाला इरान नहीं है उसके पास भी कहा जाता है कि परमाणू बम है अब ध्यान दीजे कि हेजबुल्ला के चक्कर में कैसे इरान और इस्रेल के बीच परमाणू युद छिड़ सकता है लेबनान और हेजबुल्ला चीफ हसन नसरल्ला के पास लड़ाके हैं इरान का समर्थन है, हथियार है लेकिन घौर करने वाली बात है कि पूरा लेबनान हेजबुल्ला के साथ नहीं है पूर युद लेबनान के लिए विनाशकारी होगा और इसके लिए जनता का समर्थन बहुत कम है इसका कारण है कि लेबनान वर्षों से अधिक संकट का शिकार है राजनितिक गदिरोत की वज़े से उचित ढंग से काम करने वाली सरकार तक नहीं है लेबनान की जनताप तहले से ग्रिय जुद सशस्त्र गोटों के भीच आंत्रिक लड़ाई इस्रेल के साथ संघर्ष और पडोसी सीरिया में युद के चल थे मुश्किलों से गुजरती रही है साथ लाग के आबादी वाले इस देश के पास इस्रेल सरीके कुछ भी ऐसा नहीं है कि वो इस्रेल और अमेरिका का एक साथ सामना कर सके इस्रेल से संघर्ष के बीच लेबनान के सैक्रों लोग अपने घरों के अंदर रहने या बेरूत के दूसरे शेहरों की और भागने के लिए मजबूर हुए है लेकिन हेजबुल्ला इस तरह के पलायन से इस्रेल के खिलाफ हमला बंद नहीं करने वाला लेबनान और इस्रेल के बीच की दुश्मनी भी नहीं नहीं है 2006 में हेजबुल्ला ने दो इस्रेली सैनिकों को पकड़ लिया था हेजबुल्ला इसके बदले इस्रेली कैद में बंद अपने लड़ाकों को छोड़वाना चाहता था लेकिन इस्रेल ने शर्त मानने की जगह हेजबुल्ला के नेता हसन नसरल्ला के घर पर बंबारी करके जबाब दिया इसके बाद दूनों के बीट 34 दिनों तक युद्ध चला इस जंग में 1100 लेबनानियों की मौत होई जबकि 165 इस्रेली मारे गए थे 7 अक्टूबर 2023 के हमले से पहले इस्रेल लेबनान बॉर्डर करीब करीब शांती रहा कभी कभार लेबनान की तरब से इस्रेल में ड्रोन और रॉकेट से हमले होते रहे जबकि इस्रेल ने 2007 से 2022 तक 22 हजार बार लेबनानी वायुसीमा का उल्लंगन किया है इसरेल ने पहले से ही क्लियर कर रखा है कि हमास के आतन की धर्ती के किसी भी कोने में छुपे होंगे उनकी तलाश की जायेगी और उनका खटमा किया जाएगा अरूरी को बेरूट में घुज कर मारना इसी कड़ी में है यही कारण है कि हमास के नेता कभी कतर, कभी एराग तो कभी लेबनान में ठिकाने बदल कर अपनी जान बचा रहे हैं दूसरी तरफ इसरेल की खुफ्या एजनसी मोसाद में इन सारे नेताओं को ट्रैक करने के लिए अपनी टीमे लगा रखी है कतर और इरान में हमास के नेताओं पर हमले से युद्ध बढ़क सकता है लिहाज़ा इसरेल हमास के नेताओं के लिबनान जैसे देशों में आने का इंतजार करता है ऐसा ही हमास के डिप्टी चीफ अरूर के साथ भी हुआ जब तक कतर में था सुरक्षित था लेकिन इरान से होता हुआ जब लिबनान पहुँचा तो ड्रोन हमले में मारा गया इसरेल का मैसेज लाउड एंड क्लियर है कतर और इरान से अभी उलचना नहीं हिजबुला हमास और हूथी को शोड़ना नहीं